हेलो एवरीवन, मैं साधना और बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का अपने चैनल Yummy pakao Yummy khao and vlog. तो आज मैं लेके आई हूँ anda do pyaza. ये बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और मैं इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाई हूँ। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं anda do pyaza. तो इसके लिए सबसे पहले मैं यहाँ पे दो प्याज ले ली हूँ और दो शिमला मिर्च, इसको अच्छे तरीके से धो के और इसको बड़े बड़े पीसेस में काट के और इसका एक एक पार्ट में प्याज का अलग अलग निकाल ली हूँ। अब गैस पे मैं कढ़ाई रख दी हूँ और इसमें एक बड़ा चम्मच तेल डाल दी हूँ और इसमें 10 से 15 मैं लहसुन की कलियाँ और डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा डालूँगी। इसके बाद इसमें मैं प्याज डालूँगी। चार प्याज को मैंने रफली चॉप कर लिया है और इसको भी डाल देंगे इसमें और प्याज को हम हल्का सुनहरा होने तक भून लेंगे। इसे हम हाई फ्लेम पे ही भूनेंगे। तो प्याज को हमें अच्छे से भून लेना है। अगर ये रेसिपी आप लोगों को अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को, और मेरे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दे बेल आइकन के साथ। तो यहाँ पे प्याज हमारा अच्छे से भुन चुका है। अब इसमें मैं तीन टमाटर को रफली चॉप करके डाल दी हूँ। मोटे मोटे पीसेस में ही मैंने काटा है क्योंकि ये इसे हमें पीसना है। तो ये अच्छे से टमाटर को भी हम भून लेंगे जिससे ये सॉफ्ट हो जाए बिल्कुल। तो इसको चलाते हुए मैं अच्छे से भून लूँगी टमाटर और प्याज को। ये हमारा अच्छे से भून चुका है प्याज और टमाटर, और सॉफ्ट हो चुका है टमाटर हमारा। तो इसको हम अलग प्लेट में निकाल लेते हैं और ठंडा कर लेते हैं। जब ये ठंडा हो जाएगा तो इसका हमें पेस्ट रेडी कर लेना है। तो देखिए ठंडा हो चुका है। अब मैं इसका पेस्ट बना ले रही हूँ। तो यहाँ पे जार में डाल दी हूँ और पानी नहीं डालेंगे, बिना पानी के ही पेस्ट बना लेंगे ऐसे ही। चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। अब सेम कढ़ाई में मैं एक से डेढ़ चम्मच तेल डाल दी हूँ और इसमें प्याज और शिमला मिर्च को डाल के हम हल्का सा भून लेंगे। इसको मीडियम आंच पे ही भूनेंगे, हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, हमें क्रंची सा ही टेस्ट रखना है। इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है, प्याज और ये शिमला मिर्च का क्रंची सा। तो देखिए बिल्कुल रेडी हो चुका है, इससे ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। तो इसे अब हम निकाल लेंगे अलग प्लेट में। मैंने इसे मीडियम आंच पे दो से तीन मिनट तक ही भूना है। तो इसे अब हम निकाल लेते हैं, बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब चलिए आगे का प्रोसेस करते हैं। तो यहाँ पे मैं आठ अंडा ले ली हूँ और इसको मैं बॉईल कर ली हूँ। ये बॉयल अंडा है। अब इसको मैं ऊपर से कट कर रही हूँ चाकू से, ज़्यादा अंदर तक नहीं करना है, बस वाइट वाला जो ऊपर का पार्ट होता है हल्का हल्का सा कट करके चारों तरफ से कट लगा लेना है अंडे में, जिससे ये जब हम रस में डालेंगे तो अच्छे से ये उसके अंदर तक चला जाए। अब यहाँ पे मैं एक चम्मच तेल और डाल दी हूँ कढ़ाई में और अंडा को फ्राई करना है। तो इसमें मैं थोड़ा सा हल्दी पाउडर थोड़ा सा यहाँ पे लाल मिर्च पाउडर डाल दूँगी और नमक भी आप थोड़ा सा डाल दीजिएगा। मेरा स्किप हो गया है, नहीं दिखा पाई मैं। अब इसे हम चलाते हुए चारों तरफ से इस अंडे को हमें फ्राई कर लेना है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे तेल के साथ और इसको हाई फ्लेम पे हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए अंडा हमारा रेडी हो चुका है। अब सेम कढ़ाई में मैं तीन बड़े चम्मच तेल डाल दी हूँ और इसमें एक चम्मच जीरा और एक छोटी सी दालचीनी और काली वाली इलायची को डाल दी हूँ। इलायची का मुंह खोल के डालेंगे। अब इसको हम हल्का सा चटक जाने देते हैं। उसके बाद हम प्याज और टमाटर का पेस्ट डालेंगे इसमें, जो हमने बना के रखा हुआ था। उस जार में थोड़ा सा लगा हुआ है पेस्ट, तो उसमें तीन से चार चम्मच में पानी डाल दी हूँ और उस मसाले को अच्छे से मिक्स करके इसमें डाल देंगे। अब इसको हम दो मिनट तक भून लेंगे। ये हमारा अच्छे से भून चुका है। हमने प्याज और टमाटर को पहले भी भूना है, लेकिन फिर भी इसे हम दो मिनट तक भूनेंगे पहले। इसके बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक चम्मच, छोटी चम्मच से एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और एक चम्मच मैं कश्मीरी लाल मिर्च और आधी चम्मच तीखी वाली मिर्च डाली हूँ और एक चम्मच यहाँ पे जीरा पाउडर डाली हूँ और आधी चम्मच मैंने यहाँ पे काली मिर्च का पाउडर भी डाला है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे सभी मसालों को और मसाले को हमें बहुत ही अच्छे तरीके से भूनना है। तो यहाँ पे मैं एक चम्मच कसूरी मेथी डाल रही हूँ। इसको मैंने अच्छे से क्रश कर लिया था। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब इसको ढक के हम पका लेंगे थोड़ी देर के लिए। गैस का फ्लेम स्लो ही रखेंगे। तो अब चेक कर लेते हैं मसाले को। तो मसाला हमारा बहुत अच्छे तरीके से भुन चुका है। मसाले को हम जितने अच्छे तरीके से भुनेंगे ना, उतना ही टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। तो स्लो आंच करके आप मसाले को अच्छे से भून लें। अब इसमें हम डालेंगे प्याज और शिमला मिर्च जो हमने फ्राई करके रखा हुआ था और इसको डाल के मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम एक से दो मिनट के लिए भून लेंगे। अब इसमें हम पानी डालेंगे। तो आपको ग्रेवी जितना चाहिए आप उस अनुसार पानी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटे गिलास से दो गिलास पानी डाल रही हूँ और पानी डालने के बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे नमक। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालें और इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला भी ऐड कर दें। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उबल जाने देते हैं। जब ये उबल जाएगा फिर इसमें हम अंडा डालेंगे। मैंने यहाँ से दो से तीन मिनट तक इसको अच्छे से उबाल लिया है। उबलने के बाद इसमें हम अंडा को ऐड कर देंगे और अंडा डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे हम तीन से चार मिनट तक अच्छे से पका लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगती है, आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट्स में बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ दो चम्मच, यहाँ पर मैं डाल रही हूँ अमूल फ्रेश क्रीम। आप चाहें तो घर की मलाई भी यूज कर सकते हैं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके साथ। काजू का पेस्ट बना के भी डाल सकते हैं। इसका टेस्ट ग्रेवी में काफ़ी अच्छा आता है, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करें। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा anda do pyaza बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। बहुत ही टेस्टी और यम्मी सा डिलीशियस। इसे आप रोटी के साथ, चपाती के साथ, पूड़ी के साथ खा सकते हैं,
चावल के साथ भी खा सकते हैं।
तो आप लोग भी बनाइए और एंजॉय कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thanks for watching.